नमस्कार मैं करश्पर कोश्रिक आपका फिर से स्लागत करती हूँ अपने ही अप इस नेक्स पार्ट में जो की एंजल्स पे इन्हें धारत है जैसा कि हमने पहले वीडियो में आपको बताया था कि एंजल्स बुलाने पे आते हैं और हमें बहुत जादा हेल्प करते हैं हमें ह तो इंजल्स को बिलाने के लिए जैसे कि आपको पिछ्री वीडियो में भी बताया था कि लाइट्स नेचर से लेटेड चीजें अगरबती रूम फ्रेशर आप यह सब चीजें यूस कर सकते हैं तो अब क्या करना है उसके बाद आपको एक लाइट म्यूजिक चलाना है साब कुछ आप लगा के है लाइट ऑफ करके बिलकुल लाइट मूजिक, हीलिग मूजिक यूट्यूब पर मिल जाएगा हीलिग म्यूजिक या फिर आप इसे डाउनलोर्ड भी तर सकते हैं Healing Music लगाने के बाद आप अपने आपको बिल्कुल रिलाक्स कर लेंगे, बिल्कुल शान्थ, माइंड आपको बिल्कुल जीरो, कुछ भी नहीं आपको सोचना है, सिर्फ आपको कुछ कॉंसेंट्रेशन होना चाहिए, वो उस व्यक्ति पे होना चाहिए, जिसको आप चाहते है हैं, जिससे आप प्यार करते हैं, जिसको आप अपनी लाइफ में आगे पाना चाहते हैं, साथी साथ आपका पूरा कॉंसेंट्रेशन होना चाहिए, एंजल्स के उपर, आप बिल्कुल जीरो माइंड होके, बिल्कुल मेडिटेट करके, लंबी सांसों के साथ, नाप के जर माइंड में आपको एंजल्स को बुलाना हैं, एंजल्स, प्लीज कम एंड हैं, बिल्कुल मे, उनसी कीजिए, जिससे मैं प्रइंट करता हूँ, या करती हूँ, उसका नाम लेके, चाहिए, और आप बोलेंगे, कि आप मुझे उनसे मिल आने में मदद कीजीए, एक हाथ असना इप बैसंट मैटर वह राइट हो या लेफ्ट हो कोई भी हाथ हो सकता है आपका आप अपने हाट पे रखेंगे और अपनी हाट पीट को महसूस करना शुरू करेंगे उसके बाद आप कुछ टाइम बाद मेभी पांच, साथ या मेभी दस मिनट बाद आप फील करेंगे आपकी पूरी बॉडी में से पैरों से, सिर्ष से, हाथों से, पूरी बॉडी में से आपकी एक रड या पिंक रेस निकल रही है और व अपने विश्ण माघेंगे और इंजल्स जो रुमान्स के आइंजल्स अे इनजल्स वह सब आपको उस व्यक्ति से मिलाने में मदद करें और अगर आप ऐसा डेली करते हैं, तो बहुत ही जल्द आप पाएंगे कि आपके साथ आपका प्यार करने वाला साथ है, आपको जीवन साथ है, तो मैं आपसे इजाज़त लूगी, अभी फिलहाल, मैं आपको मिलती हूं अपनी अगली वीडियो में, आप ये जरूर ट्राइ कीजिए, इस्पेशली वो लोग जो प्यार के लिए अरस्ते हैं, जो प्यार मांगते हैं, जो कहते हैं, हमाई शादी नहीं हो रही हमाई शादी हो जाए, लोग मारज करना चाहते हैं, तो वो जरूर ट्राइ कीजिए, तो मैं आपसे अजाज़त लूँगी, नवश्कार